दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है। आप जो देख रहे हैं कि हिंदी कहानी दुलाई वाला, हिंदी कहानी दुलाई वाला हम लेके आए हैं। हिंदी साहित्य नेट के परीक्षार्थियों के लिए यह उपयोगी है क्योंकि उनके सिलेबस में लगा हुआ है, और बाकी हिंदी साहित्य जहाँ कहीं भी आता है उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि हमें कहानी जानते ही रहना चाहिए हिंदी के विद्यार्थियों के लिए। कहानी में आपका इंटरेस्ट है उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है। और एक चीज़ और हम बता दें, इस वीडियो में ना हम दिखेंगे ना कहानी दिखेगी। कहानी को आपको सुनना है और कहानी का एक इमेज अपने मन में बनाते हुए इसको समझते हुए चलना है। 1907 में यह दुलाई वाली कहानी आई थी और इसकी लेखिका हैं Bang महिला। Bang महिला तो उनका उपनाम है, इनका असली नाम है राजेंद्र बाला घोष। बंगाल की थी इसलिए इन्हें Bang महिला कहा जाता है। तो हिंदी कहानी दुलाई वाला, आइए शुरू करते हैं इसका वाचन। काशी जी के दशाश्वमेध घाट पर स्नान करके एक मनुष्य बड़ी व्यग्रता के साथ गोदौलिया की तरफ आ रहा था। मतलब एक काशी बनारस की ही एक घटना को केंद्र में रखकर दुलाई वाली लिखी है Bang महिला ने, 1907 की रचना। तो काशी जी के दशाश्वमेध घाट पर स्नान करके एक मनुष्य बड़ी व्यग्रता के साथ गोदौलिया की तरफ आ रहा था। एक हाथ में एक मैली से तौलिया में लपेटी हुई भीगी धोती और दूसरे में सुरती की गोलियों की कई डिबिया। सुरती चुनना जानते हैं ना, वहीं सुरती मलते हैं ना, ठोकते हैं फिर। सुरती की गोलियों की कई डिबिया और सुंघनी की एक पुड़िया थी। उस समय दिन के ग्यारह बजे थे, मतलब दिन में ग्यारह बजे। गोदौलिया की बाईं तरफ जो गली है उसके भीतर एक और गली में, तो बनारस तो गलियों का ही शहर है, तो गली के भीतर गली, थोड़ी दूर पर एक टूटे से पुराने मकान में वह जा घुसा। मकान के पहले खंड में बहुत अंधेरा था, पर ऊपर की जगह मनुष्य के वासो, वासोपयोगी थी, मतलब रहने योग्य थी। नवागत मनुष्य धड़धड़ाता हुआ ऊपर चढ़ा गया। वहाँ एक कोठरी में उसने हाथ की चीज़ें रख दी और सीता सीता कहकर पुकारने लगा। मतलब सीता, ए सीता, क्या है, कहती हुई एक दस बरस की बालिका आ खड़ी हुई। तब उस पुरुष ने कहा, सीता जरा अपनी बहन को बुला ला। अच्छा कहकर सीता गई और कुछ देर में नवीना स्त्री आकर उपस्थित हुई। उसे देखते ही पुरुष ने कहा, लो हम लोगों को तो आज ही जाना होगा। इस बात को सुनकर स्त्री कुछ आश्चर्ययुक्त होकर और झुझला कर बोली, आज ही जाना होगा? यह क्यों? भला आज कैसे जाना हो सकेगा? ऐसा ही था तो सवेरे भैया से कह देते, तुम तो जानते ही हो कि मुँह से कह दिया बस छुट्टी हुई। लड़की कभी विदा की होती तो मालूम पड़ता, आज तो किसी सूरत जाना नहीं हो सकता।
मतलब उसने कह दिया नहीं हो सकता कि पट्ट मुँह से कह दिया और झट से हम तैयार होकर चल दें। तुम आज कहती हो हमें तो अभी जाना है। बात यह है कि आज ही नवल किशोर कलकत्ते से आ रहे हैं। तो उसको खबर मिली कि कलकत्ते से आ रहे हैं एक नवल किशोर। आगरे से अपनी नई बहू को भी साथ ला रहे हैं। अपनी नई बहू को भी साथ ला रहे हैं। सो उन्होंने हमें आज ही जाने के लिए इशारा इसरार किया है। और हम हम लोग, हम सब लोग मुगल सराय के साथ ही इलाहाबाद चलेंगे। उनका तार मुझे घर से निकलते ही मिला। इसी से मैं झट नहा धोकर लौट आया। बस अब करना ही क्या है, कपड़ा उपड़ा जो कुछ हो बाँध बूँध कर घंटे भर में खा पी कर चली चलो। जब हम तुम्हें विदा कराने आए ही हैं तब कल के बदले आज ही सही। हाँ यह बात है, नवल जो चाहे करवाएं। क्या एक ही गाड़ी में न जाने से दोस्ती में बट्टा लग जाएगा? मतलब वो कह रहे हैं कि मतलब एक ही गाड़ी में नहीं जाएंगे, बाद में चले जाएंगे तो क्या हुआ? अब तो किसी तरह रुकोगे नहीं, ज़रूर ही उनके साथ जाओगे। आ, पर मेरे तो नाको दम आ जाएगी। क्यों, किस बात से? उनकी हंसी से और किससे? हंसी ठट्ठा भी राह में अच्छी लगती है, उनकी हंसी मुझे अच्छी नहीं भाती। एक रोज़ मैं चौक में बैठी पुड़िया काट रही थी कि इतने में न जाने कहाँ से आकर नवल चिल्लाने लगे, ए बुआ, ए बुआ, देखो तुम्हारी बहू पुड़िया खा रही है। मैं तो मारे शर्म के मर गई। हाँ भाभी जी ने बात उड़ा दी सही। वे बोली खाने पहनने के लिए तो आई ही है, पर मुझे उनकी हंसी बहुत बुरी लगी। तो इसीलिए नहीं जाना चाहती है कि वो हंसी, उनकी हंसी ठट्ठी अच्छी नहीं लगती। बस इसी से तुम उनके साथ नहीं जाना चाहती। अच्छा चलो मैं नवल से कह दूंगा कि यह बेचारी कभी रोटी तक तो खाती नहीं, पूड़ी क्यों खाने लगी। इतना कहकर बंसीधर कोठरी के बाहर चले आए और बोले, मैं तुम्हारे भैया के पास जाता हूँ, तुम रो रुलाकर तैयार हो जाना। <laughs> इतना सुनते ही जानकी देवी की आंखें भर आई और आषाढ़ सावन की ऐसी झड़ी लग गई। आसान साव आषाढ़ सावन की झड़ी लग गई, मतलब रोने लगी। बंसीधर इलाहाबाद के रहने वाले हैं, मतलब धमाधम धमाधम, अरे मेरी मैया, अरे मेरी मतलब जैसे रोती हैं। बंसीधर इलाहाबाद के रहने वाले हैं, बनारस में ससुराल है। अब आपको कहानी समझ में आ रही है। बंसीधर जो इलाहाबाद के रहने वाले हैं, बनारस में ससुराल है, वहीं विदा कराने आए हैं। स्त्री को विदा कराने आए हैं। ससुराल में एक साले, साली और सास के सिवा कोई नहीं है। एक साला है, साली है और उनकी सास है। नवल किशोर इनके दूर के नाते में ममेरे भाई हैं। नवल किशोर इनके ममेरे भाई हैं दूर के नाते में। आ, पर दोनों में मित्रता का ख्याल अधिक है, दोनों में गहरी मित्रता है, दोनों एक जान दो काली भाई, एक जिस्म दो जान कह सकते हैं। उसी दिन बंसीधर का जाना स्थिर हो गया। सीता बहन के संग जाने के लिए रोने लगी। माँ रोती धोती बहन के साथ जाने के लिए रोने लगी। माँ रोती धोती लड़की की विदा की सामग्री इकट्ठी करने लगी। जानकी देवी भी रोती ही रोती तैयार होने लगी, उनकी पत्नी मतलब बंसीधर की। तो आपको कहानी अब थोड़ी सी स्पष्ट हो रही होगी कि बंसीधर हैं, घर इलाहाबाद में है, बनारस में ससुराल है, जानकी देवी उनकी पत्नी है और उनकी पत्नी की जो बहन है सीता है और एक साला साली हैं और सास है उनके ससुराल में। बस तो वहीं विदा विदा कराने आए हैं और ममेरे भाई उनके हैं। ममेरे भाई उनके कौन हैं आपके? जो कलकत्ता से आ रहे हैं, नवल किशोर। आपको एक थोड़ा सा हिंट दे दें, नवल किशोर ही दुलाई वाला बनेंगे बाद में। तो उसी दिन बंसीधर का जाना स्थिर हो गया। सीता बहन के संग जाने के लिए रोने लगी। माँ रोती धोती लड़की की विदा की सामग्री इकट्ठी करने लगी। जानकी देवी भी रोती ही रोती तैयार होने लगी। कोई चीज़ भूलने पर धीमी आवाज़ से माँ को याद भी दिला देती। रोते रोते मतलब माँ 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 वह सामान छूट गया, फिर रोने लगी, फिर छूट गया, फिर वो रोने लगी। एक बजने पर स्टेशन जाने का समय आया। अब गाड़ी या इक्का लाने कौन जाए? ससुराल वालों की अवस्था अब आगे किसी नहीं कि दो चार नौकर चाकर हर समय बने रहे। सीता के बाप के न रहने से काम बिगड़ गया है। मतलब उसके पिता नहीं है तो थोड़ा सा आर्थिक स्थिति खराब हो गई ससुराल वालों के। पैसे वालों के यहाँ नौकर चाकरों के सिवा और कोई भी दो चार खुशामदी घेरे रहते हैं। छूछे को कौन पूछे, एक कहारिन एक कहारिन है सो भी इस समय कहाँ गई। साले राम की तबीयत अच्छी नहीं है, वे हर घड़ी बिछौने से बातें करते हैं, मतलब उनकी तबीयत खराब है। तीस पर भी आप कहने लगे मैं ही धीरे धीरे जाकर कोई सवारी ले आता हूँ, नज़दीक तो है। मतलब उनके साले साहब कहने लगे कि जीजा मैं ही जाता हूँ लेने, तबीयत खराब थी, तबीयत खराब थी तब भी। बंसीधर बोले नहीं नहीं तुम क्यों तकलीफ़ करोगे, मैं ही जाता हूँ। जाते जाते बंसीधर विचारने लगे कि इक्के की सवारी तो भले घर की स्त्रियों के बैठने लायक नहीं होती, क्योंकि एक तो इतने ऊंचे पर चढ़ना पड़ता है, दूसरे पराये पुरुष के संग एक साथ बैठना पड़ता है। मैं एक पालकी गाड़ी ही कर लूँ, उसमें सब तरह का आराम रहता है। पर जब गाड़ी वाले ने डेढ़ रुपया किराया मांगा, डेढ़ रुपया बहुत है, उन्नीस सौ सात की रचना है, सुन समझ लीजिए, डेढ़ रुपया बहुत है। डेढ़ रुपया किराया मांगा तब बंसीधर ने कहा उन्नीस सौ सात में डेढ़ रुपया बहुत है, आज कम लगे भले ही। तो डेढ़ रुपया किराया मांगा था, बंसीधर ने कहा चलो इक्का ही सही, पहुँचने से का, काम कुछ नवल किशोर तो यहाँ से साथ है नहीं, इलाहाबाद में देखा जाएगा। बंसीधर इक्का ले आए और जो कुछ असबाब था इक्के पर रखकर आप अपने आप भी बैठ गए। जानकी देवी बड़ी विकलता से रोती हुई इक्के पर जा बैठी। पर इस अस्थिर संसार में स्थिरता कहाँ, यहाँ कुछ भी स्थिर नहीं। इक्का जैसे जैसे आगे बढ़ता गया वैसे वैसे जानकी की रुलाई भी कम होती गई। सिकरौल के स्टेशन के पास पहुँचते पहुँचते जानकी की अपनी आंखें अच्छी तरह पूछ चुकी थी। मतलब कि स्टेशन पहुँचते पहुँचते बस आंखों पूछ के टाइट।
दोनों चुपचाप चले जा रहे थे। अचानक वंशीधर की नज़र अपनी धोती पर पड़ी। क्या हुआ? अपनी धोती पर पड़ी। धोती मतलब वो साड़ी वाला धोती नहीं, पुरुष जो पहनते हैं धोती कुर्ता वो वाला। आ, तो धोती पे पड़ी। फिर क्या हुआ? अरे एक बात तो हम भूल ही गए, कहकर पछता से उठे। इक्के वाले के कान बच, बचाकर जानकी जी ने पूछा, मतलब जानकी जी ने कान में पूछा, क्या हुआ? क्या कोई ज़रूरी चीज़ भूल आए? नहीं, एक देसी धोती पहनकर आना था, सो भूल कर विलायती ही पहन आए। नवल कट्टर स्वदेशी है, इसीलिए वे बंगालियों से भी <laughs> बढ़ गए हैं। देखेंगे तो दो चार सुनाए बिना न रहेंगे। मतलब वे, मतलब नवल को बोले कि वो मतलब देखेंगे तो कहेंगे कि बहुत विलायती पहन रहे हो, देसी नहीं हो तुम, अपने देश का पहनो। और बात भी ठीक है, नाहक विलायती चीज़ें मोल लेकर रुपए की बर्बादी की जाए, देसी लेने से भी दाम लगेगा सही और पैसा भी रहेगा देश में। जानकी जरा भवें टेढ़ी करके बोली, धोती तो धोती, पहनने से काम, क्या यह बुरी है? बहुत आए देसी विदेशी पहनने वाले। इतने में स्टेशन के कुलियों ने आ घेरा। बंसीधर एक कुली करके चले। इतने में इक्के वाले ने कहा, इधर से टिकट लेते जाइए, पुल के उस पार तो डेढ़ दर्जे का टिकट मिलेगा। होता है ना कि स्टेशन के इस पार से ले जाइए, उधर ज़्यादा दाम के देंगे। वंशीधर फिर कर बोले, अगर मैं डेढ़ दर्जे का ही टिकट लूँ तो? इक्के वाला चुप रहा। इक्के की सवारी देखकर इसने ऐसा कहा। यह कहते हुए वंशीधर आगे बढ़ गए। यथा समय रेल रेल पर बैठकर वंशीधर राजघाट पार करके मुगलसराय पहुँचे। वहाँ पुल लांघकर दूसरे प्लेटफार्म पर जा बैठे। आप नवल से मिलने की खुशी में प्लेटफार्म के इस छोर से उस छोर तक टहलते रहे। देखते देखते गाड़ी का धुआँ दिखलाई पड़ा। मुसाफिर अपनी अपनी गठरी संभालने लगे। रेल देवी भी अपनी चाल धीमी करती हुई गंभीरता से आ खड़ी हुई। बंसीधर एक बार चलती गाड़ी में ही शुरू से आखिर तक देख गए, पर नवल का कहीं पता नहीं। वंशीधर फिर सब गाड़ियों को दोहरा गए, तेहरा गए, भीतर घुस घुस कर कर एक एक डिब्बों को देखा, किंतु नवल न मिले। अंत को आप खिजला उठे और सोचने लगे, मुझे तो वैसी चिट्ठी लिखी और आप ना आया, मुझे अच्छा उल्लू बनाया। अच्छा जाएंगे कहाँ, भेंट होने पर समझ लूँगा। सबसे अधिक सोच तो इस बात का था कि जानकी सुनेगी तो ताने पे ताना मारेगी, पर अब सोचने का समय नहीं है। रेल की बात ठहरी। वंशीधर झट गए और जानकी को लाकर जनानी गाड़ी में बिठाया। वह पूछने लगी, नवल की बहू कहाँ है? वह नहीं आए, कोई अटकाव हो गया? कहकर आप बगल वाले कमरे में जा बैठे।
टिकट तो डेढ़े का था, पर डेढ़े दर्जे का कमरा कलकत्ते से आने वाली मुसाफिरों से भरा था, इसलिए तीसरे दर्जे में बैठना पड़ा। जिस गाड़ी में बंसीधर बैठे थे उसके सब कमरों में मिलाकर कुल दस बारह ही स्त्री पुरुष थे। समय पर गाड़ी छूटी। नवल की बातें और न जाने क्या अगड़ बगड़ सोचते गाड़ी कई स्टेशन पार करके मिर्जापुर पहुँची। मिर्जापुर में पेट राम की शिकायत शुरू हुई। उसने सुझाया कि इलाहाबाद पहुँचने में अभी देरी है, चल। पेट राम मतलब कि पेट दर्द। <laughs> चलने के झंझट में अच्छी तरह उसकी पूजा किए बिना ही वंशीधर ने बनारस छोड़ा था। पेट दर्द मतलब खाने की वजह, मतलब खाने के लिए भूख लगी थी उसलिए। इसलिए आप झट प्लेटफार्म पर उतरे और पानी के बॉम्बे से हाथ मुंह धोकर एक खोचे वाले से थोड़ी सी ताज़ी पूड़ी और मिठाई लेकर निराले में बैठ के आपने उन्हें ठिकाने पहुंचाया, मतलब खाया। पीछे से जानकी की सुध आई। सोचा कि पहले पूछ ले तब कुछ मोल लेंगे, क्योंकि स्त्रियां नटखट होती हैं, वे रेल पर खाना पसंद नहीं करती। पूछने पर बात वहीं हुई। तब वंशीधर लौटकर अपने कमरे में आ बैठे। यदि वे चाहते तो इस समय डेढ़े में बैठ जाते, क्योंकि अब भीड़ कम हो गई थी, पर उन्होंने कहा थोड़ी देर के लिए कौन बखेड़ा करे। वंशीधर अपने कमरे में वंशीधर अपने कमरे में बैठे तो दो एक मुसाफिर अधिक देख पड़े। आगे वाले में से एक उतर भी गया था। जो लोग थे सब तीसरे दर्जे के योग्य जान पड़ते थे। अधिक सभ्य कोई थे तो बंशीधर ही थे। उनके कमरे के पास वाले कमरे में एक भले घर की स्त्री बैठी थी। वह बेचारी सिर से पैर तक ओढ़े, सिर झुकाए, एक हाथ लंबा घूंघट काढ़े कपड़े की गठरी सी बनी बैठी थी। वंशीधर ने सोचा इनके संग वाले भद्र पुरुष के आने पर उनके साथ बातचीत करके समय बितावेंगे। एक दो करके तीसरी घंटी बजी, तब वह स्त्री कुछ अचकचा कर थोड़ा सा मुंह खोल जंगले के बाहर देखने लगी। ज्यों ही गाड़ी छूटी वह मानो काम से उठी। रेल का देना लेना तो हो ही गया था, अब उसको किसी की क्या परवाह। वह अपनी स्वाभाविक गति से चलने लगी। प्लेटफार्म पर भीड़ भी थी, भीड़ भी न थी, मतलब गाड़ी चलती। केवल दो चार आदमी रेल की अंतिम विदाई तक खड़े थे। जब तक स्टेशन दिखलाई दिया तब तक वह बेचारी बाहर ही देखती रही। फिर अस्पष्ट स्वर से रोने लगी। जो एक स्त्री थी जस्ट बगल वाले कमरे से सटी, वह सिर से पैर तक ओढ़े थी और बाहर देखती रही थी, फिर रोने लगी। उस कमरे में तीन चार प्रौढ़ा ग्रामीण स्त्रियां भी थी। एक जो उसके पास ही थी कहने लगी, अरे इनकर मनई तो नहीं अइलन हो, देखो रोवल करत हन। दूसरी, अरे दूसर गाड़ी में बैठा हुई हैं। पहली, दूर बउरही, ई जनाना गाड़ी थेड़े है। दूसरी, तऊ वो भलू तो कहू, कहकर दूसरी भद्र महिला से पूछने लगी, कौन गांव उतरबू बेटा? मिर्जापुरा।
चढ़ी हो ना। इसके जवाब में उसने जो कहा सो वह न सुन सकी। तब पहली बोली, हट हम पूछीला ना, हम कहाँ कहाँ उतरबू हो? आए इलाहाबाद। दूसरी, इलाहाबाद कौन गाँव हो गोइया? पहली, अरे नाही जानलू, प्रयाग जी, जहाँ मनई मकर नहाए जालन। दूसरी, भला प्रयाग जी काहे न जानीला? ले कहे के नहीं, तोहरे पंच के धर्म से चार दाई नहाए चुकल है। ऐसा हो सोमवारी और गहन दका दका लाग रहा तब तोहरे काशी जी नहाए गई रहे। पहली आवे जाए के तो सब अउता जात बा। अब फन या शायद तो बेचारा विपत में पड़ल बाटिन ना। पंच है राजघाट टिकट कटौली, मुगलसराय उतरली, होदो होदा पुन चढ़ैली। ऐसे एक दाई हम आवत रहे, एक मिली औरो मोरे संग रही। दखनो टिसनिया पर उकर मलिकवा उतरे और उतरे से कि जुरतिया गाड़ी खुली, मतलब उतरता गाड़ी खुल गई। अब भैया ओगरा फाड़ फाड़ नरिया गड़िया गड़िया खड़ी कर खड़ी कर, वो रोवत बा चिल्लात बा, हे साहब गड़िया तनी खड़ी कर। भला गड़िया दहिजरा के नाते काहे खड़ी हुई? ये सब बतियावत है महिला, बतिया रही है मतलब बात कर रही हैं। पहली वो मेहररुआ बड़ी उजबक रहल, भला केहू के चिल्लाए से रेलवा कहीं खड़ी हुई। इसकी इस बात पर कुल कमरे वाले हंस पड़े। अब जितने पुरुष स्त्रियां थे एक से अनोखी बातें कहकर अपने अपने तजुर्बे बयान करने लगी। बीच बीच में उस अकेली अबला की स्थिति पर दुख प्रकट करती जाती थी। तीसरी स्त्री बोली, टिकसिया पल्ले बाय के नहीं हे साहेबवा, सुनी तो कलकत्ते ताई ले मुसलिया ले। अरे इहो त नाही कि दूर से आवत रहले ना, फरागत के बदे उतर लेनन। चौथी, हम तो इनके संगे के आदमी के देखब ना, देखबो ना कही कैसन रहलन। तीसरी, हम देखे रहली हो, मजे का टोपी देहले रहलन। इस तरह उनकी बेसिर पैर की बातें सुनते सुनते वंशीधर ऊब उठे। तब वे उन स्त्रियों से कहने लगे, तुम तो नाहक उन्हें और भी डरा रही हो, जरूर इलाहाबाद तार गया होगा और दूसरी गाड़ी से वे भी वहाँ पहुँच जाएंगे। मैं भी इलाहाबाद ही जा रहा हूँ, मैं संग मेरे संग भी स्त्रियाँ हैं जो ऐसा ही है, दूसरी गाड़ी के आने तक मैं स्टेशन ही पर ठहरा रहूँगा। तुम लोगों में से यदि कोई प्रयाग उतरे तो थोड़ी देर के लिए स्टेशन पर ठहर जाना, उनको अकेला छोड़ देना उचित नहीं। यदि पता मालूम हो जाएगा तो मैं इन्हें इनके ठिकाने स्थान पर भी पहुंचा दूंगा।
तो ये सब कहानी होती रही ट्रेन में। वंशीधर की इन बातों से उन स्त्रियों की वाकधारा दूसरी ओर बह चली। मतलब बीच में भोजपुरी था जो बात कर रही थी। मुगल सराय, इलाहाबाद, बनारस, ये तब ये सब तो भोजपुरी में ही बोला जाएगा बीच बीच में। तो भोजपुरी जो समझते हैं वो अच्छी तरह से समझे होंगे बातचीत को। बंसीधर की इन बातों से उन स्त्रियों की वागधारा दूसरी ओर बह चली। हाँ, यह बात तो आप भली कही। ना ही भैया, हम पंचे काहे के केहू से कहीं। अरे एक एक करत न बाय तो दुनिया चलत कैसे बाय, इत्यादि ज्ञान गाथा होने लगी। कोई कोई तो उस बेचारी को सहारा मिलते देख खुश हुए और कोई कोई नाराज भी हुए। क्यों सो मैं नहीं बतला सकती। उस गाड़ी में जितने मनुष्य थे सभी ने इस विषय पर कुछ न कुछ कह डाला था। पिछले कमरे में केवल एक स्त्री जो फारसीसी छींट की दुलाई ओढ़े अकेली बैठी थी, कुछ नहीं बोली। पिछले कमरे में एक स्त्री जो फारसीसी छींट की दुलाई ओढ़े अकेली बैठी थी, कुछ नहीं बोली। सॉरी, जो यह है ना फारसीसी छींट दुलाई ओढ़े बैठी थी, यही दुलाई वाली है। वंशीधर है ये, वंशीधर। और जो वह स्त्री है वंशीधर की बहू है, पत्नी, कुछ नहीं बोली। कभी कभी घूंघट के भीतर से एक आंख निकाल कर बंशीधर की ओर ताक देती थी और सामना हो जाने पर फिर मुंह फेर लेती थी। वंशीधर सोचने लगे कि यह क्या बात है, देखने में तो यह भले घर की मालूम होती है पर आचरण इसका अच्छा नहीं। गाड़ी इलाहाबाद के पास पहुंचने को हुई। वंशीधर उस स्त्री को धीरज दिलाकर आकाश पाताल सोचने लगे। यदि तार में कोई खबर ना आई होगी तो दूसरी गाड़ी तक स्टेशन पर ही ठहरना पड़ेगा, और जो उससे भी कोई ना आया तो क्या करूँगा। जो हो गाड़ी नैनी से छूट गई। अब साथ ही उन अशिक्षिता स्त्रियों ने मुंह खोला, का भैया जे केहू बिना टिकट के आवत होई तो ओकर का सजा होला। अरे ओका ना ओका ई नाही चाहत रहा कि मेहरारू के त बैठा देहलन और अपने टिकट लेके चल देहलन। किसी किसी आदमी ने तो यहाँ तक दौड़ मारी कि रात को बंसीधर इसके जेवर छीनकर रफू चक्कर हो जाएंगे। उस गाड़ी में एक लाठी वाला भी था, उसने खुल्लम खुल्ला कहा, का बाबूजी कुछ हमरो साझा होई। इसकी बात पर वंशीधर क्रोध से लाल हो गए। उन्होंने इस इसे खूब धमकाया। उस समय तो वह चुप हो गया, पर यदि इलाहाबाद उतरता तो वंशीधर से बदला लिए बिना न रहता। वंशीधर इलाहाबाद में उतरे। एक बुढ़िया को भी वहीं उतरना था। उससे उन्होंने कहा, उनको भी अपने संग उतार लो। फिर उस बुढ़िया को उस स्त्री के पास बिठाकर आप जानकी को उतारने गए। जानकी से सवाल कहने पर वह बोली, अरे जाने भी दो, किसी बखेड़े में मत पड़ो। अपनी पत्नी से जब कहें कि ऐसा ऐसा बात है तो वो बोली कि किसी बखेड़े में मत पड़ो। पर वंशीधर ने न माना। जानकी को और उस भद्र महिला को एक ठिकाने बिठाकर आप स्टेशन मास्टर के पास गए। वंशीधर के जाते ही वह बुढ़िया जिसे उन्होंने रखवाली के लिए रख छोड़ा था, किसी बहाने से भाग गई। अब तो वंशीधर बड़े असमंजस में पड़े।
टिकट के लिए बखेड़ा होगा क्योंकि वह स्त्री बेटिकट है। लौट कर आए तो किसी को न पाया। अरे सब कहाँ गई? ये चारों तरफ़ देखने लगे, कहीं पता नहीं। इस पर बंसीधर घबराए। आज कैसी बुरा साहित्य में घर से निकले कि एक के बाद एक दूसरी आफत में फंसते चले आ रहे हैं। इतने में अपने सामने उस दुलाई वाले को आते देखा। तो ही उन स्त्रियों को कहीं ले गई है। इतना कहना था कि दुलाई ढुलाई से मुँह खोलकर नवल किशोर खिलखिला उठे। <laughs> अरे यह क्या, सब तुम्हारी ही करतूत है? अब मैं समझ गया कैसा गजब तुमने किया है। ऐसी हँसी मुझे नहीं अच्छी लगती। मालूम होता है कि वह तुम्हारी ही बहू थी। अच्छा तो वे गई कहाँ? तो ऐसा मतलब बनाया था, ऐसी कहानी घटी थी ट्रेन में। वे लोग तो पालकी गाड़ी में बैठे हैं, तुम भी चलो। नहीं, मैं सब हाल सुन लूँगा तब चलूँगा। हाँ यह तो कहे, तुम मिर्ज़ापुर में कहाँ से आ निकले? मिर्ज़ापुर नहीं, मैं तो कलकत्ते से बल्कि मुगल सराय से तुम्हारे साथ चला आ रहा हूँ। तुम जब मुगल सराय में मेरे लिए चक्कर लगाते थे तब मैं डेढ़े दर्जे में ऊपर वाले बेंच पर लेटे तुम्हारा तमाशा देख रहा था। फिर मिर्ज़ापुर में जब तुम पेट के धंधे में लगे थे, मैं तुम्हारे पास से निकल गया, पर तुमने न देखा। मैं तुम्हारी गाड़ी में जा बैठा। सोचा कि तुम्हारे आने पर प्रकट होऊँगा, फिर थोड़ा और देख लें। करते करते यहाँ तक नौबत पहुँची। अच्छा अब चलो, जो हुआ उसे माफ़ करो। यह सुन बंसीधर प्रसन्न हो गए। दोनों मित्रों में बड़े प्रेम से बातचीत होने लगी। बंसीधर बोले, मेरे ऊपर जो कुछ बीती सो बीती, पर वह बेचारी जो तुम्हारे से गुणवान के संग पहले ही बार रेल से आ रही थी, बहुत तंग हुई। उसे तो तुमने नाहक रुलाया, बहुत ही डर गई। मतलब बंसीधर की पत्नी। नहीं जी, डर किस बात का था, हम तुम दोनों गाड़ी में तो थे ही। हाँ, पर यदि मैं स्टेशन मास्टर से इत्तला कर देता तो बखेड़ा खड़ा हो जाता ना। अरे तो क्या मैं मर थोड़े ही गया था, चार हाथ की धुलाई की भी साथ ही कितनी। <laughs> मतलब ये औरत बन गया था वो ओढ़ के बंसीधर। इसी तरह बातचीत करते करते दोनों गाड़ी के पास आए। देखा तो दोनों मित्र बंधुओं में खूब हँसी हो रही थी। जानकी कह रही थी, अरे तुम क्या जानो, इन लोगों की हँसी ऐसी ही होती है। हँसी में किसी के प्राण भी निकल जाएँ तो भी इन्हें दया न आवे। उसकी पत्नी की तो होश ही उड़ा दिया थे। खैर, दोनों मित्र अपनी अपनी घरवाली को लेकर राज़ी खुशी घर पहुँचे और मुझे भी अपनी उनकी यह राम कथा लिखने से छुट्टी मिली। तो इस प्रकार से रही दुलाई वाली कहानी। दुलाई वाली कहानी ख़त्म हुई। इसमें आपको पता ही है कि वंशीधर हैं और वही हैं और जानकी है, वंशीधर है, नवल किशोर है, उनकी नई पत्नी है। वंशीधर ही दुलाई वाला बने थे और उनके ममेरे भाई हैं। वंशीधर नहीं बल्कि नवल किशोर दुलाई वाला बने थे, जिनकी नई शादी हुई थी।
तो इस प्रकार से कहानी रही। उनको मतलब कि एक मजाक किए थे, बताए नहीं, उनके साथ ही थे, बाद में बताए, लास्ट में एकदम घबड़वा दिए, प्राण निकाल दिए, खासकर अपनी नई पत्नी के। तो इस प्रकार से कहानी समाप्त हुई। आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। कमेंट ज़रूर कीजिए कि आप को कैसा लगा और और क्या चाहते हैं।